ये हमारे देवेंद्र भाई पेशे से अध्यापक हैं, लेकिन पीएचडी की हुई है तो घर के बाहर लिखा है डॉक्टर देवेंद्र नटखट। एक आदमी ने समझ लिया कि अगला डॉक्टर है, उसका गधा बीमार पड़ा, वो गधा को खींच के ले आया। बोले डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब, बोले क्या बात है? बोले मेरा गधा बीमार है। बोले क्या बीमारी है? बोले ये एक जगह पड़ा है, न हिल रहा है न डुल रहा है। देवेंद्र भाई ने भी सोचा कि चलो मजे लेते हैं। देवेंद्र भाई घर में गए, एक पुराना सा कैप्सूल रखा था, वो लेकर आए, बोले इसको खिला दे। लेकिन साहब जैसे ही गधे के मुंह में कैप्सूल डाला, गधा इतनी स्पीड से उठा और दौड़ने लगा। वो आदमी बोला भाई साहब कितने का है? इन्होंने कहा पचास रुपए का। उसने सौ का नोट निकाला, बोले एक और दे दे। बोले क्यों? बोले इसे पकड़ेगा कौन? तो बहुत बढ़िया और जबरदस्त इनकी जिंदगी की हास्य कविताएं हैं। भाई देवेंद्र नटखट झांसी से हमारे बीच में आए हैं, जोरदार तालियां बजाकर आमंत्रित करिए।
उस आदमी को फिर मैंने इंजेक्शन लगाया।
आहा,
साहब दो एमएल से देना था, होली का मौसम था, छह एमएल से ठोक दिया।
आए है,
एकदम दुबला पतला आदमी, निडल बाहर। वो कह रहा डॉक्टर साहब क्या कर रहे हो? इंजेक्शन बाहर जा रहा था। मैंने कहा डॉक्टर साहब क्या कर रहे हो, निडल बाहर, होली का मौसम, पिचकारी दबा दी तो दवा भी बाहर। बोले सर डॉक्टर साहब ये क्या कर रहे हो? मैंने कहा डॉक्टर मैं हूं कि तू? मैंने कहा सर डॉक्टर तो आप हैं। बोले मैं बताता हूं, दवा अंदर जा रही है, रोग बाहर आ रहा है। ये स्थितियां होती हैं कि इंजेक्शन ठोक कर, इंजेक्शन ठोक कर डॉक्टर क्लिनिक में घबरा रहा था। अब कविता सुनिए कि इंजेक्शन ठोक कर डॉक्टर क्लिनिक में घबरा रहा था, पलंग पर मरीज को धीरे धीरे होश आ रहा था। इंजेक्शन ठोक कर डॉक्टर पलंग पर घबरा रहा था, इंजेक्शन ठोक कर डॉक्टर क्लिनिक में घबरा रहा था और मरीज को धीरे धीरे हो, होश आ रहा था।
क्लिनिक में घबरा रहा।
इलाज एकदम सटीक था। दो मिनट बाद मरीज एकदम ठीक था। उठकर बोला, उठकर बोला डॉक्टर साहब इंजेक्शन किस रेट का था? डॉक्टर बोला इंजेक्शन सस्ता लेकिन एक्सपायरी डेट का था। इंजेक्शन सस्ता लेकिन एक्सपायरी डेट का था। दो, दोस्तों ये हो जाता है। हमारे मनोज भी डॉक्टर हैं साहब, आपने देखा ये बड़े डॉक्टर हैं, इटावा में इनका बड़ा क्लिनिक है। इनका क्लिनिक ऊपर की मंजिल पर है, इनका क्लिनिक ऊपर की मंजिल पर है। दरवाजे पर लिखा है ऊपर जाने का रास्ता इधर से।
बहुत बढ़िया।
इनका क्लिनिक ऊपर की मंजिल पर है, दरवाजे पर लिखा है ऊपर जाने का रास्ता इधर से है। कोई भी मरीज पहुंचता तो ये केवल दो दवा की पुड़िया देती, केवल दो दवा की पुड़िया कि एक अभी जाके खा लेना, दूसरी सवेरे आंख खुले तो।
अच्छा है, अच्छा है, अच्छा है,
ये स्थितियां हो जाती हैं साहब।
महीन है लेकिन अच्छा है।
लेकिन बहुत बढ़िया है साहब, बहुत अच्छा कवि है देश का, बहुत अच्छा कवि है भाई मनोज भाई। और इतना होशियार आदमी, इतना टैलेंटेड आदमी नहीं मिलेगा। मेरी इनसे मुलाकात आगरा में हुई थी साहब, कि अभी अभी जूते की दुकान पर गए, इतना होशियार आदमी कि अभी अभी जूते की दुकान पर गए, एक जोड़ी जूते लेने थे, जूते की दुकान पर गए, एक जोड़ी जूते लेने थे, घंटे भर मोल भाव किया, तब जाके एक जूता एक दुकान से और दूसरा जूता दूसरी दुकान से, एक जूता एक दुकान से और दूसरा जूता दूसरी दुकान से लिया। दोनों जूते अलग अलग भाव के थे और घर जाके देखा तो दोनों जूते एक ही पांव के थे, दोनों जूते एक ही पांव के थे। तब इन्होंने जूतों को वापस नहीं करवाया। कविता देखना साहब, तब इन्होंने जूतों को वापस नहीं करवाया, बल्कि पैरों को जूतों के हिसाब से एडजस्ट करवाया। तब इन्होंने पैरों को जूतों के हिसाब से एडजस्ट करवाया और इनकी फ्लेक्सिबिलिटी देखकर, इनकी फ्लेक्सिबिलिटी देखकर आज केंचुआ भी शर्मा गया है कि इतना बड़ा संचालक अपनी पड़ोसिन की मुट्ठी में आ गया है, अपनी पड़ोसिन की मुट्ठी में आ गया, अपनी पड़ोसिन की मुट्ठी में आ गया। और साहब इतना टैलेंटेड आदमी है साहब, बहुत प्रैक्टिकल आदमी, इतना प्रैक्टिकल आदमी नहीं मिलेगा साहब। नए नए प्रैक्टिकल करता है। पिछले दिनों तो साहब झूठ पकड़ने की मशीन लेके आए, और झूठ पकड़ने की मशीन ऐसी कि उसमें बजर फिट है, अगर कोई आदमी झूठ बोले तो मशीन बोलती पों। ये मशीन घर पे लेके आए, लड़का स्कूल से लेट आया, इन्होंने घर पे ही प्रैक्टिकल कर दिया, उसके सर पे मशीन फंसाई भाई साहब, मशीन फंसाई, वो उससे प्रश्न किया क्यों रे लेट कैसे हो गया? लड़के ने जवाब दिया पिताजी मास्टर साहब ने एक्स्ट्रा क्लास लगाई थी। मशीन बोली पों।
झूठ पकड़ा गया, वाह।
आप साहब फिर तो गुस्सा इनके साथ में, बोले सच बता कहाँ गया था? बोले पिताजी फिल्म गए थे। बोले कौन सी फिल्म? बोले जय हनुमान। मशीन फिर बोली पों। अब तो गुस्सा और साथ में आसमान पर, बोले सच बता। मशीन बोली पों। अब तो साहब गुस्सा इनके साथ में आसमान पर, इन्होंने अपनी सफाई दी, बोले जब मैं तुम्हारी उम्र का था, जब मैं तुम्हारी उम्र का था तो राष्ट्रभक्त की फिल्में देखा करता था। मशीन बोली पों। बाप बेटे की लड़ाई में आदरणीय चली आई अंदर, आदरणीय अंदर से आई, बोले तुम बाप बेटे क्यों लड़ रहे हो? ये बोले ये झूठ बोलता है। वे बोली झूठ तो बोलेगा। बोले क्यों बोलेगा? बोले लड़का आपका है। मशीन बोली पों।
ये स्थितियां हो जाती हैं साहब। आप लोग एक बार फिर से उत्साहवर्धन कर दें, नहीं तो मेरी पाँव बोल जाएगी। <laughs> बहुत बढ़िया हमारे प्रधान जी और आदरणीय भारती जी, बहुत अच्छे कवि साहब और बहुत श्रेष्ठ संचालक के हीरोइन ने हीरो का साथ छोड़कर, कविता सुनिए साहब, कि हीरोइन ने हीरोइन ने हीरो का साथ छोड़कर एंगेजमेंट की रिंग तोड़कर एक सेकंड हैंड उद्योगपति का हाथ थामा।
सेकंड हैंड उद्योगपति।
हीरोइन ने हीरोइन ने हीरो का साथ छोड़कर एंगेजमेंट की रिंग तोड़कर एक सेकंड हैंड उद्योगपति का हाथ थामा। उसे नहीं चाहिए अब शोहरत, उसे नहीं चाहिए और शोहरत, उसे चाहिए था दौलतनामा। उसे नहीं चाहिए अब शोहरत, उसे चाहिए था दौलतनामा। ये देखकर दृश्य उनका एक शिष्य, एक टीनेजर लड़का, ये देखकर दृश्य उनका एक शिष्य, एक टीनेजर लड़का बुंदेलखंड मुक्ति मोर्चा की तरह भड़का।
क्या बात है। हाँ।
एक टीनेजर लड़का बुंदेलखंड मुक्ति मोर्चा की तरह भड़का, बोला हीरोइन जी, हीरोइन जी, हीरोइन जी, हीरोइन जी, फिल्म में तो आपने अपने कुल की मान्यताओं और परंपराओं को तोड़ दिया था, फिल्म में तो आपने अपने कुल की मान्यताओं और परंपराओं को तोड़ दिया था और एक टपोरी की खातिर एक साहबजादे को छोड़ दिया था, एक टपोरी की खातिर एक साहबजादे को छोड़ दिया था। लगता है, लगता है रियल लाइफ में आप अपनी औकात में आ रही हैं, लगता है, लगता है रियल लाइफ में आप अपनी औकात में आ रही हैं, अंगूठी पहन के अंगूठा दिखा रही हैं। लगता है, लगता है रियल लाइफ में आप अपनी औकात में आ रही हैं, अंगूठी पहन के अंगूठा दिखा रही हैं। तो हीरोइन जवाब देती है कि हम, अब कविता सुनिए मनोज जी, कि हम इश्क विस्क रिस्क जैसे सीन केवल फिल्मों में ही डालते हैं।
क्या बात है, वाह।
जवाब सुनिए और आशीर्वाद दीजिए। तब कहता हूं, हीरोइन जवाब देती है कि हम इश्क विस्क और रिस्क जैसे सीन केवल फिल्मों में ही डालते हैं और रियल लाइफ में तो कुत्ता भी सोच समझ के पालते हैं। और रियल लाइफ, और रियल लाइफ में, और रियल लाइफ में तो कुत्ता भी सोच समझ के पालते हैं, और रियल लाइफ में तो कुत्ता।
क्या सच्चाई कह दी, वाह।
और कविता में नए नए प्रयोग करने की कोशिश की है। हमने एक महिला से पूछा, मनोज जी, हमने, आप मत पूछना भाई साहब, हमें थोड़ी छूट है। तब कहता हूं कि हमने एक महिला से पूछा, मैडम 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 आपके बाल हैं कि बवाल? हमने पूछा, मैडम मैडम आपके बाल हैं कि बवाल, इतने लंबे जैसे बिजली के खंबे।
इतने लंबे जैसे बिजली के खंबे, क्या है इन लंबे बालों का राज? वे बोली, नटखट महाराज, आपने मेरे बालों की तारीफ की है। महाराज, आपने मेरे बालों की तारीफ की है, इसलिए हम आपके बहुत आभारी हैं। आपको पता नहीं कि मेरे हस्बैंड महिला बाल विकास अधिकारी हैं। आपको पता नहीं कि मेरे हस्बैंड महिला बाल विकास अधिकारी हैं। और साहब, ऐसे भी कविता होती है, वैसे भी कविता होती है, और जहां मनोज जी आए तो कैसे भी कविता होती है। ये देश के बड़े कवि हैं, बड़े संचालक हैं। प्रणाम करता हूं और एक कविता आपको सुनाता हूं, बहुत छोटी सी कविता है साहब, कि नेताजी ने नेताजी ने गंगा स्नान किया।
किया
प्रयाग से आए हैं कि नेताजी ने नेताजी ने गंगा स्नान किया, सरकारी खर्चे पर हंड्रेड परसेंट पुण्य लाभ लिया।
क्या बात है, वाह।
सरकारी खर्चे पर सरकारी खर्चे पर हंड्रेड परसेंट पुण्य लाभ लिया और पाप कर्म धोए, और पाप कर्म धोए, और ये देखकर गंगा जी के मगरमच्छ फूट फूट कर रोए। नेताजी ने गंगा स्नान किया, सरकारी खर्चे पर हंड्रेड परसेंट पुण्य लाभ लिया और पाप कर्म धोए, और ये देखकर गंगा जी के मगरमच्छ फूट फूट कर रोए कि हम तो मुर्दों में ही उलझे रहे। मनोज जी, कि हम तो मुर्दों में ही उलझे रहे, बंदा ना जाने कितने जिंदा लोगों के अधिकार अकेले ही गटक गया, और निगलने के मामले में तो ये हम मगरमच्छों से जाने कितने आगे निकल गया, जाने कितने आगे निकल गया।